Good morning all of you. आज हम हिंदी चैप्टर 18 आगे कंटिन्यू करेंगे। इस चैप्टर में क्या था, धनराज जी पिल्ले का साक्षात्कार लिया जा रहा था किसके किसके द्वारा? विनीता पांडेय के द्वारा। इसी को आज, इसी चैप्टर को आज हम कंटिन्यू करते हैं पेज नंबर 132 पर। विनीता जी तो के द्वारा क्वेश्चन था, हर युवक का यह सपना होता है कि उसके पास एक कार हो, आपके पास पहली कार कब आई? विनीता जी धनराज जी से पूछ रही हैं कि हर युवक का एक सपना होता है कि उसके पास एक कार हो, आपके पास अपनी पहली कार कब आई? देखिए धनराज जी ने क्या जवाब दिया है, मेरी पहली कार एक सेकेंड हैंड हैंड अरमाडा थी जो मुझे मेरे पहले एम्प्लॉयर ने दी थी। तब तक मैं काफ़ी नामी खिलाड़ी बन चुका था। मतलब जब उनके पास पहली कार आई वो भी सेकेंड हैंड आई थी, जब कब आई थी? जब एक नामी खिलाड़ी बन चुके थे। मगर यह कोई ज़रूरी नहीं है कि शोहरत पैसा साथ लेकर आए। मगर वो बता रहे हैं कि यह भी कोई ज़रूरी नहीं है कि शोहरत पैसा साथ लेकर आए। मैं तब भी मुंबई की लोकल ट्रेनों और बसों में सफ़र करता था क्योंकि टैक्सी में चढ़ने की हैसियत मुझमें नहीं थी। वह बता रहे थे कि ज़रूरी नहीं है कि शोहरत पैसा लेकर ही आए, मैं तब भी मुंबई की लोकल ट्रेनों और बसर बसों में सफ़र करता था क्योंकि टैक्सी में चढ़ने की मेरी हैसियत मुझमें नहीं थी। मुझे याद है एक बार किसी फोटोग्राफर ने एक भीड़ में भरे रेलवे स्टेशन पर मेरी तस्वीर खींचकर अगली सुबह अखबार में यह यह खबर छप छाप दी कि हॉकी का सितारा पिल्ले अभी भी मुंबई की लोकल ट्रेनों में सफ़र करता है। एक बार क्या हुआ उनके साथ कि किसी फोटोग्राफर में किसी भीड़, एक भीड़ में भरे रेलवे स्टेशन पर उनकी तस्वीर खींचकर अगली सुबह अखबार में क्या छाप दिया, क्या छाप दिया कि हॉकी का सितारा पिल्ले अभी भी मुंबई की लोकल ट्रेनों में सफ़र करता है। उस दिन मैंने महसूस किया कि मैं एक मशहूर चेहरा बन चुका हूँ। मतलब जब उनका फ़ोटो अखबार में आ गया और उनके लिए कहा गया कि वह एक मुंबई मुंबई का जो फेमस सितारा है वह किसमें, हॉकी का सितारा किसमें सफ़र कर रहा है, मुंबई की लोकल ट्रेनों में सफ़र कर रहा है। उस दिन उन्होंने क्या महसूस किया कि मैं वाकई मशहूर चेहरा बन चुका हूँ और मुझे लोकल ट्रेनों में सफ़र नहीं, सफ़र करने से बचना चाहिए। मतलब उस दिन उनका एहसास हुआ कि मुझे लोकल ट्रेनों में सफ़र नहीं करना चाहिए, लेकिन मैं कर ही क्या सकता था। मैं जो भी थोड़ा बहुत कमाता था उससे अपना परिवार चलाना पड़ता था। मतलब वो कह रहे थे कि मतलब उससे मैं ज़्यादा कर भी क्या सकता था, क्योंकि जो भी मैं थोड़ा बहुत कमाता था उससे अपना, मुझे अपना परिवार भी चलाना पड़ता था। धीरे धीरे पैसे जमा करके बहन की शादी की। उन्होंने धीरे धीरे क्या पैसे जमा करके अपनी बहन की शादी भी की और अपनी माँ के लिए एक महीने, हर महीने पुणे जैसे पुणे पैसे भेजना शुरू किया। मतलब हर महीने उन्होंने अपनी माँ को पैसे भेजना भी शुरू किया। आज मेरे पास एक फोर्ड आइकॉन है जिसे मैंने सन 2000 में ख़रीदा था।
मगर वह किसी कॉर्पोरेट हाउस का दिया हुआ तोहफा नहीं, बल्कि मेरी मेहनत की गाड़ी कमाई से खरीदी हुई कार है। वो कह रहे हैं कि आज जो मैंने कार खरीदी है वो मेरी मेहनत से कमाई हुई कार है, किसी का दिया हुआ तोहफा नहीं है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रही हैं विनीता जी, सफलता का आपके लिए क्या महत्व है? हॉकी को आपने इतना इतना कुछ दिया, इसके बदले आपको क्या मिला? विनीता क्या कह रही है कि सफलता का आपके लिए क्या महत्व है, हॉकी को इतना आपने इतना कुछ दिया, इससे बदले आपको क्या मिला? धनराज जी देखिए क्या बोल रहे हैं, कुछ रुपए इनाम में मिले। वो बता रहे हैं कि कुछ रुपए मुझे इनाम में मिले, मगर आज खिलाड़ियों को जितना मिलता है उसके मुकाबले में पहले कुछ भी नहीं मिल, मिलता था। मतलब ये कह रहे हैं कि आजकल जितना खिलाड़ियों को मिलता है उसके मुकाबले तो पहले मुझे कुछ मिलता ही नहीं था। मेरी पहली जिम्मेदारी थी परिवार में आर्थिक तंगी को दूर करना। मतलब वो बता रहे हैं कि मेरी पहली जिम्मेदारी, मेरा पहला कर्तव्य क्या था कि मैं अपनी आर्थिक तंगी को दूर करना और उन सबको एक बेहतर ज़िंदगी देना। विदेश में जाकर खेलने से जो कमाई हुई, उन्होंने विदेश में जाकर खेलने से जो उनको कमाया उन्होंने, उससे मैंने उन्नीस सौ चौरानवे में पुणे के भाऊ पाटिल रोड पर दो बेडरूम का एक छोटा सा फ्लैट खरीदा। मतलब जो भी उन्होंने विदेश जाकर पैसे कमाए उससे उन्होंने क्या किया, एक पुणे के भाऊ होटल रोड पाटिल रोड पर दो बेडरूम का एक फ्लैट खरीद लिया। घर छोटा ज़रूर है, हम सबके लिए काफ़ी है। मतलब वो कह रहे हैं कि घर छोटा ज़रूर था लेकिन हम सबके लिए काफ़ी है। उन्नीस सौ निन्यानवे में महाराष्ट्र की सरकार ने मुझे पवई में एक फ़्लैट दिया। उन्नीस सौ निन्यानवे में महाराष्ट्र सरकार ने उनको क्या दिया, पवई में एक फ़्लैट दिया। वह ऐसा घर है जिसे खरीदने की मेरी खुद की हैसियत कभी नहीं हो पाती। मतलब वो कह रहे हैं कि वो ऐसा घर मिला मुझे कि जिससे खुद खुद को मैं कभी उसको खरीद ही नहीं सकता और मैं उसको कभी खरीद भी नहीं पाता, मेरी हैसियत ही कभी नहीं हो पाती है। इसके बाद नेक्स्ट पेज देखिए, page number one hundred thirty three पर विनीता जी आखिरी में कौन सा क्वेश्चन कर रही हैं, सेलिब्रिटीज़ के साथ ही एक ही मंच पर बैठना कैसा लगता है? वह कह रहे हैं कि सेलिब्रिटीज़ के साथ ही एक मंच पर बैठना कैसा लगता है? धनराज जी बोल रहे हैं बहुत अच्छा, जब हम राष्ट्रपति से मिले तब हम महसूस हुआ कि हम कितने खास हैं। तो वो वो कह रहे थे कि जब मैं राष्ट्रपति से मिला था तब वो मुझे महसूस हुआ था कि हम कितने खास हैं। हॉकी ही है जिसके चलते हर जगह प्रतिष्ठा मिली। मतलब उनको वो बता रहे हैं कि हॉकी ही है जिसके द्वारा, जिसके चलते मुझे हर जगह प्रतिष्ठा मिली, सम्मान मिला। मतलब उनको फेमस हो गए ना वह, तो इसलिए वे बता रहे हैं कि मतलब बहुत अच्छा लगा कि मतलब मुझे महसूस हुआ कि हम कितने खास हैं। इसी के साथ ही चैप्टर 18 कंप्लीट होता है। आप लोगों का ये सेकेंड टर्म का सिलेबस आज कंप्लीट हो गया। इसमें सेकेंड टर्म के सिलेबस में चैप्टर 14, 15, 16, 17 और 18 आएगा। 19 और 20 कट कर दिए गए हैं।